तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए एमपी पुलिस कांस्टेबल 2023 से संबंधित महत्वपूर्ण टॉपिक है missing number और सीरीज reasoning के इन दो टॉपिक से 6 से 7 प्रश्न हर शिफ्ट में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। अगर आप मात्र दर्पण जो इमेज है उसको कवर कर लेते हैं, वाटर जो इमेज है उसको कवर कर लेते हैं और आपका इन दो टॉपिक को कवर कर लेते हैं तो आप आराम से पंद्रह नंबर के भागीदार हो जाएंगे, ठीक है। तो पंद्रह नंबर की तैयारी हम यहाँ पर आपके लिए करवा रहे हैं। वाटर इमेज और मिरर इमेज की वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं। आज हम आपके लिए महत्वपूर्ण दो टॉपिक लेकर के आ गए हैं और एक सिंपल सी ट्रिक होगी, बस उसी ट्रिक को आप देख लेंगे तो आप आसानी से missing number को भी सॉल्व कर देंगे और सीरीज को भी सॉल्व कर देंगे, ठीक है ना। और इन दोनों को लिए लगभग छः से सात नंबर का आ रहा है और मात्र दो मिनट में आप इन दोनों को आराम से सॉल्व कर लेंगे। समय आपको बचाना है क्योंकि मैथ आपका कैलकुलेटिव आ रहा है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अगली किसी भी शिफ्ट में आपका एग्जाम है तो आप अपने प्रश्नों को WhatsApp number seven zero five two five four seven double zero three इस नंबर पर नाम के साथ में जरूर सेंड करेंगे। हर एक शिफ्ट का एग्जाम एनालिसिस डिटेल में हम आपको करवा रहे हैं और 12 सितंबर तक लगातार हम इसी तरह से आपका एग्जाम एनालिसिस करवाते रहेंगे। कोई नया टॉपिक आएगा तो उसके ऊपर हम वीडियो बनाते रहेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और छः नंबर को पक्का करते हैं। चलिए सबसे पहले आपको हम number series पर बात करने वाले हैं। number series पढ़ने से पहले आपको बस इतना ध्यान रखना है, कुछ चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, नहीं याद है तो याद कर लीजिए, जैसे कि अल्फ़ाबेट्स के नंबर। अगर ये अल्फ़ाबेट्स के नंबर आपको याद हैं तो समझ लीजिए जो आपका एमपी पुलिस का जो एग्जाम आ रहा है, इस एग्जाम पेपर जो आपका चल रहा है, अगर आपको मात्र अल्फ़ाबेट के नंबर याद है ना तो आप बीस नंबर पक्का कर लेंगे मात्र अल्फ़ाबेट के नंबर याद होने से, ठीक है ना। क्योंकि कोडिंग डिकोडिंग छः से सात नंबर की आ रही है, उसमें भी यही सिस्टम पूरा चल रहा है, ठीक है। और आपका ये हमने बता दिया मिरर इमेज वाटर इमेज जो आ रही है, इसमें जो है आपका यही सिस्टम चल रहा है, एबीसीडी का ही पूछ रहे हैं, ठीक है। और जो हम आपका ये सॉल्व कराने जा रहे हैं missing number और number series, इसमें भी आपका यही पूछा जा रहा है, ठीक है। इसको आपको अच्छे से याद कर लेना है। अब याद कैसे करेंगे, तो आपको ऐसे एक साइड में आपको तेरह तक लिख लेना है, एम तक लिख लेना है, उसके बाद में यहीं से दोबारा चालू करना है और इस तरफ लिखना है, एम के बाद में N O P Q R S T U V W X Y Z ऐसे लिखना है। सर ऐसे से क्या हो जाएगा, ऐसे से आपको नंबर तो याद होंगे ही होंगे, उसका अपोजिट क्या है वो भी याद हो जाएगा। जैसे आपने एम पे ख़त्म किया, अब एन एन से शुरू करेंगे तो एम का उल्टा एन हो जाएगा, ठीक है, एल का उल्टा ओ हो जाएगा, के का उल्टा पी हो जाएगा, जे का उल्टा क्यू हो जाएगा, आई का आर हो जाएगा, एच का एस हो जाएगा, जी का टी हो जाएगा, एफ का यू हो जाएगा, ई का भी हो जाएगा, डी का डब्लू हो जाएगा, सी का वाई हो जाएगा, बी का एक्स हो जाएगा और ए का जेड हो जाएगा। ये अपोजिट नंबर भी आपको याद हो जाएंगे, ऐसे आप आमने सामने लिख लीजिएगा, ठीक है। तो इन सब के नंबर लेटर आपको याद कर लेने हैं जिससे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फायदा हो सके। एक काम तो आपको ये करना है, दूसरा आपको कम से कम दस तक तो स्क्वायर याद होने चाहिए।
दस तक स्क्वायर याद हो और मात्र पाँच से छः तक आपको क्यूब याद हो तो इतने में ही काम हो जाएगा, क्योंकि आपका जो एमपी पुलिस का अभी जो लेवल आ रहा है वो बस इतना ही लेवल आ रहा है, इससे बढ़कर के नहीं आ रहा है। बस ये तीन चीज़ें अगर आपने क्लियर कर ली हैं, आप आराम से एमपी पुलिस के एग्जाम में बीस से बाईस नंबर आराम से क्लियर कर लेंगे। अब कैसे, उसकी हम करते हैं शुरुआत। सबसे पहले हम लेटर सीरीज को कवर करेंगे, फिर मिक्स सीरीज को कवर करेंगे, फिर उसके बाद केवल लेटर लेटर को कवर करेंगे, ठीक है। और लास्ट में आपको हम जो missing Latter आ रहे हैं उनके बारे में भी बताने वाले हैं। तो चलिए करते हैं शुरुआत। देखिए अब आपके सामने ये प्रश्न देखने को मिल रहा है, इस प्रश्न को कैसे सॉल्व करना है चलिए बताते हैं। देखिए थोड़ा सा आपको गैप का जो है अंदाजा होना चाहिए। देखिए A B C F G H L M N, अब इसके आगे क्या होगा, ऐसे प्रश्न आपके लगभग तीन से चार प्रश्न आ रहे हैं। तो चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए ए बी सी, ठीक है ना, इन्होंने तीन का एक पेयर बना दिया, उसके बाद में इन्होंने डी को गायब कर दिया, डी को गायब कर दिया यानी कि एक लेटर इन्होंने छोड़ा है, डी और ई, डी और ई दो लेटर इन्होंने छोड़ दिए हैं। उसके बाद में इन्होंने एफ जी एच कर दिया है, ठीक है। एच के बाद में इन्होंने क्या किया, आई जे और के, यानी कि तीन लेटर को छोड़ दिया, आई को छोड़ दिया, जे को छोड़ दिया और के को छोड़ दिया। तीन लेटर को छोड़ करके इन्होंने एल एम एन कर दिया, यानी कि पहले दो लेटर छोड़ रहे हैं, फिर तीन लेटर छोड़ रहे हैं। तो कॉमन सेंस आप लगा सकते हैं आगे ये चार लेटर छोड़ेंगे। तो आप भी क्या करेंगे, चार लेटर छोड़ देंगे एन के बाद में, एन के बाद में चार लेटर छोड़ दिए, एन के बाद में ओ पी क्यू और आर. आप अभी ये चार लेटर छोड़ दीजिए, आर के बाद में क्या आएगा, एस आएगा, तो आपके आंसर की शुरुआत एस से होगी। एस के बाद में ये तीन लेटर ले रहे हैं तो एस के बाद में तीन लेटर आप भी ले लीजिए, एस टी और यू, यही आपका आंसर हो जाएगा। और आप-, आपके ऑप्शन नंबर चार में ये आंसर दिया गया है। थोड़ा सा डिफरेंस आपको याद रहेगा, ए बी सी डी का अच्छा नॉलेज रहेगा तो आप आसानी से देखते ही इसको उड़ा सकते हैं। अब अगर आपकी जगह हम होते तो क्या करते, सीधे देखते ए बी सी, यानी कि इन्होंने दो छोड़ा है, यहाँ पर तीन छोड़ेंगे, यहाँ पर चार छोड़ेंगे, चार के बाद में क्या आएगा, N O P Q R, R छोड़, आर के बाद में क्या आता है, एस आता है, एस से केवल एक की शुरुआत है, एस टी यू, यही आंसर हो गया। आगे निकलो, मुस-, मुश्किल से दो से तीन सेकंड में आप इसका आंसर निकाल लेंगे, थोड़ा सा प्रैक्टिस कर लेंगे तो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इस सवाल को देख लेते हैं। एम के बाद में इन्होंने क्या किया, अब इसको आप खुद सॉल्व कीजिए, सोचिए क्या कर रहे हैं। एम के बाद में ये एन को गायब कर रहे हैं और ओ को ला रहे हैं, यानी कि एक लेटर इन्होंने गायब कर दिया, ठीक है। ओ के बाद में इन्होंने क्या किया, पी और क्यू को छोड़ दिया और आर को लिख दिया, यानी दो लेटर गायब कर दिया। आर के बाद में क्या किया इन्होंने, एस को छोड़ करके टी लिख दिया, यानी एक लेटर गायब किया है। एस के बाद में सीधे टी लिख दिया है, एक लेटर गायब किया है। टी के बाद में क्या किया है, यू और भी दो लेटर को छोड़ रहे हैं और सीधे डब्ल्यू लिख दे रहे हैं, यानी कि एक दो एक दो का सिस्टम चल रहा है। तो दो के बाद में आप क्या छोड़ेंगे, ये फिर से एक ही छोड़ेंगे, तो डब्ल्यू के बाद में क्या छोड़ेंगे, एक्स छोड़ेंगे, एक्स छोड़ करके ये वाई लिख देंगे। तो वाई से अपने किस आंसर की शुरुआत हो रही है, केवल तीसरे आंसर की शुरुआत हो रही है, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए एक बार फिर से समझाते हैं। देखिए एम, एम के बाद में ऐसे चलिए अल्टरनेट, केवल लेटर लेटर उठाइए। एम के बाद में इन्होंने एन छोड़ा, ओ पकड़ा, ओ के बाद में पी क्यू छोड़ा आर पकड़ा, आर के बाद में एस छोड़ा टी पकड़ा, टी के बाद में यू भी छोड़ा डब्लू पकड़ा, तो डब्लू के बाद में क्या छोड़ेंगे, एक्स छोड़ेंगे और सीधे वाई पे पहुंचेंगे और वाई से केवल एक की शुरुआत हो रही है। इसके अलावा अगर आप नंबर से करना चाहते हैं तो नंबर से देख लीजिए, तीन, तीन के बाद में पाँच पकड़ा, पाँच के बाद में सात, सात के बाद में नौ, नौ के बाद में ग्यारह, ग्यारह के बाद में अगली विषम संख्या कौन सी है, तेरह है, तो तेरह आ जाएगा, ठीक है। यानी कि वाई आएगा और तेरह आएगा और ये आपका ऑप्शन नंबर तीन में दिया गया है, ठीक है। तो इस तरह से आप बड़ी आसानी से इन प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं। कुछ प्रश्न आप, आपको हम घर के लिए देंगे और कुछ प्रश्न हम आपको सॉल्व कराएंगे, और जो प्रश्न हम आपको होमवर्क देंगे उनका आंसर आपको हम Telegram पर सॉल्व करके बताएंगे। ऐसा परेशान नहीं होना कि सर ने आंसर होमवर्क के लिए दे दिया अब तो करा ही नहीं रहे, ऐसा नहीं होगा, ठीक है ना। चलिए अब सत्रह नंबर का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। सत्रह नंबर में थोड़ा आप खुद का दिमाग लगाइए कि क्या हो सकता है। बी के बाद में ई लिख रहे हैं, अरे ई के बाद में आई लिख रहे हैं, यानी कि कुछ ना कुछ गैप चल रहा है। तो चलिए देख लेते हैं। बी के बाद में इन्होंने क्या किया, सी और डी को छोड़ दिया, यानी कि दो लेटर छोड़ दिया सी और डी को और ई लिख दिया है। अच्छा, ई के बाद में आई लिख रहे हैं, यानी कि एफ और जी और एच, तीन लेटर को छोड़ दिया, एफ जी और एच को छोड़ करके आई लिख रहे हैं, ठीक है। आई के बाद में इन्होंने सीधे एन लिख दिया, यानी कि जे के जे के एल और एम, यानी कि ये चार लेटर को छोड़ रहे हैं, उसके बाद में एन लिख रहे हैं, ठीक है। एन के बाद में इन्होंने क्या किया है, टी लिख दिया है, तो एन के बाद में कितने छोड़ रहे हैं, एन के बाद में ओ पी क्यू आर और एस, यानी कि एक दो तीन चार पाँच, पांच लेटर को छोड़ करके टी लिख दिया, यानी कि ये तो सिस्टम एक दो तीन चार पाँच वाला चल रहा है। तो अगला क्या करेंगे, अगला ये छह लेटर को छोड़ करके जो भी आगे आएगा उसको ये लिखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कि छह लेटर छोड़ने के बाद में आगे क्या आएगा। तो टी के बाद में देखिए U V W U V W X Y Z, ये छह लेटर आप छोड़ दीजिए। इसके बाद में क्या आएगा, इसके बाद में वापस से ए बी सी डी शुरू हो जाएगी, यानी ए का नंबर आने वाला है। तो अगला जो अंक, जो आपका लेटर होगा वो आपका ए हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर दो आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें आपके समझ में आ रही होंगी। और ये वो प्रश्न हैं जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, चाहे वो आपके पटवारी में पूछे गए हों, चाहे वनरक्षक, पटवारी में तो रीजनिंग आती नहीं थी, वनरक्षक में पूछे गए हों, चाहे वो आबकारी में पूछे गए हों, ठीक है। इससे पहले एम पी पी ई बी के जिस भी एग्जाम में प्रश्न पूछे गए हैं वो सभी एग्जाम के प्रश्न हम यहाँ पर आपके लिए लेकर के आए हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सत्रह नंबर हो गया, इसके बाद में अठारह नंबर की बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर नंबर लेटर और आपका लेटर लेटर दोनों एक साथ में हैं। तो चलिए देख लेते हैं क्या इन्होंने इसमें कर दिया भाई, नंबर और लेटर को एक साथ कैसे लिख दिया। तो चलिए पहले हम लेटर लेटर उठाएंगे। डी के बाद में सीधे एफ पर आ रहे हैं, यानी ई को छोड़ दिया इन्होंने, ठीक है। डी के बाद में ई आता फिर एफ आता, ई को छोड़ दिया। एफ के बाद में क्या कर रहे हैं, सीधे एच पर आ रहे हैं, यानी जी को छोड़ दिया, यानी कि एक एक लेटर का गैप चल रहा है इनमें, ठीक है। तो हम भी क्या करेंगे, एच के बाद में आई को छोड़ करके सीधे हम जे लिख देंगे, ठीक है। आई को छोड़ के हमने जे लिख दिया, लेकिन जे तो हमारे एक और दो, तीस, तीसरे और चौथे दोनों में है। अब हम कैसे आंसर निकालें, तो अब हमको चलना पड़ेगा सीधे लेटर उस नंबर की ओर। नंबर की बात करते हैं तो ये 16 लिखा है, 16 किसका स्क्वायर होता है? हमने कहा ना आपको स्क्वायर और क्यूब याद होने चाहिए, तो 16 तो सर 4 का स्क्वायर होता है, ठीक है। 36 किसका स्क्वायर होता है सर? 36 6 का स्क्वायर होता है, ठीक है। और 64 किसका स्क्वायर होता है? 64 8 का स्क्वायर होता है, यानी कि यहाँ पर 4 6 8। इसके बाद में क्या आएगा? 4 में 2 जोड़ा 6, 6 में 2 जोड़ा 8, 8 में 2 जोड़ेंगे तो क्या आएगा? 10, यानी कि अगला जो होगा वो 10 का स्क्वायर होगा। तो 10 का स्क्वायर कितना होता है? 100 होता है। तो जहां पर भी जे लिखा हो और 100 लिखा हो वो अपना आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर 4 अपना आंसर हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब ये 19 नंबर आपके सामने है और 20 नंबर है। चलिए 19 नंबर हम आपको करवा दे रहे हैं, 20 नंबर भी करवा देंगे, उसके बाद में थोड़ा सा आपके लिए होमवर्क में रखेंगे। अब देखिए डी, पहले उन्होंने डी लिखा है, डी के बाद में क्या कर रहे हैं, एक इसको आप बाद में लिखा कीजिए, ठीक है, इसको बाद में दिमाग में लाइए, पहले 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 लेटर को देखिए। डी के बाद में क्या कर रहे हैं, डी के बाद में ई लिख रहे हैं, फिर एफ लिख रहे हैं, फिर जी लिख रहे हैं, यानी कि कोई गैप नहीं कर रहे हैं। डी ई एफ जी, यानी अगला क्या आएगा, एच आएगा। तो एच से हमारे आंसर की शुरुआत होगी। अब सर एच में तो ऑप्शन नंबर 1 भी है, ऑप्शन नंबर 2 है, यानी कि हमको अगले लेटर को भी फाइंड करना पड़ेगा, ठीक है। अगले लेटर की बात करते हैं, इसको हम जो है एच को एक साइड में लिख लेते हैं। अगले लेटर की बात करते हैं, अगले लेटर में यहाँ पर उल्टा सिस्टम चल रहा है, जेड फिर वाई फिर एक्स फिर डब्लू, यानी कि ये उल्टा सिस्टम चल रहा है। तो ऐसा करते हैं, उल्टा सिस्टम करने में थोड़ा सा हमको कन्फ्यूजन होता है, तो हम सीधे चलते हैं डब्लू एक्स वाई जेड, यानी कि यहाँ पर भी कोई गैप नहीं कर रहे हैं, सीधे सीधे ये अपना जो है लेटर को उठा रहे हैं। तो आपको भी क्या लिखना है, यहाँ पर भी लिख दीजिए, भी। अब देखिए अगर आप यहाँ पर एच और भी लिखते हैं तो देखिए भी के बाद में क्या आएगा, T U V W X Y Z, ये भी आपकी सीरीज पूरी हो गई। और यहाँ पर एच की बात करते हैं तो डी ई एफ जी और एच, ये भी सीरीज आपकी पूरी हो गई, यानी कि एच और भी आपका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1 आपका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आपका 20 नंबर पर चलते हैं, आज थोड़ा जुकाम हो गई है, ठीक है। तो चलिए 20 नंबर पर चलते हैं। 20 नंबर पर क्या अब अगर हम 20 नंबर की बात करते हैं तो 20 नंबर में देखिए तीन तीन लेटर दिए गए हैं। अब ये तीन तीन लेटर वाले भी आपके एमपी पुलिस में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। फिलहाल उस लेवल तक नहीं पहुंचा, लेकिन आगे पहुंचेगा पहुंचेगा ये तो कंफर्म है, ठीक है। तो चलिए एक एक लेटर को उठाना है, पहले पहले लेटर से हम शुरुआत करेंगे। थोड़ा सा इसको और बड़ा कर लेते हैं, जूम कर लेते हैं जिससे कि सही से दिखाई पड़े, ठीक है। चलिए अब देखिए, देखो के है, के के बाद में इन्होंने क्या किया है, के के बाद में एल को गायब किया और एम को लिख दिया। अच्छा, एम के बाद में एन को गायब किया, ओ को लिख दिया। अच्छा, अब इसके बाद में इनने बीच में क्वेश्चन मार्क दे दिया और आगे आंसर दे दिया। अब हम क्या करेंगे, एक एक छूट रहे हैं ना, ओ के बाद में हम पी को छोड़ देंगे और क्यू को लिख देंगे। यहाँ पर हमने क्यू को लिख दिया, ठीक है। यानी अपने आंसर की शुरुआत क्यू से होने वाली है। तो ऑप्शन नंबर 1 गया, ऑप्शन नंबर 4 गया। अब अपने पास में दो आपके पास में ऑप्शन बचा है, ठीक है। अब क्यू के बाद में क्या करेंगे, आर को छोड़ करके एस लिख देंगे और टी को छोड़ करके यू लिख देंगे, यानी पहली वाली जो सीरीज है वो क्लियर हो गई, पहला लेटर क्यू आएगा। उसके बाद में हम नंबर 2 पर चलते हैं, दूसरा लेटर उठाते हैं। जे के बाद में क्या किया इन्होंने, के को छोड़ करके एल लिख दिया, ठीक है। एल के बाद में एम को छोड़ करके एन लिख दिया, यानी कि अगला क्या होगा, एन के बाद में ओ को छोड़ करके हम पी लिख देंगे, तो क्यू के बाद में पी आ जाएगा, ठीक है।
तो चलिए देखते हैं क्यू के बाद में पी कहाँ पर आ रहा है। तो ऑप्शन नंबर तीन में क्यू के बाद में पी आ रहा है, ऑप्शन नंबर दो में क्यू के बाद में ओ आ रहा है, तो ये ऑप्शन नंबर दो अपना गलत हो जाएगा। केवल और केवल क्यू पी ओ अपना आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर आप क्यू पी ओ को अगर आप सेट करके देखेंगे तो आपका बिल्कुल पूरी की पूरी सीरीज यहाँ पर बन जाएगी, ठीक है। तो चलिए बीस नंबर का उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा और ये जो number series है ये आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। चलिए नंबर और लेटर सीरीज, अब यहाँ पर कुछ आपके लिए होमवर्क दिया गया है, ये आप होमवर्क कर लेना घर पे, ठीक है ना। एक आध क्वेश्चन आपको हम इसमें बता देते हैं, जैसे कि आपका देख लीजिए यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखते हैं, देखिए एच के बाद में क्या कर रहे हैं, एच के बाद में आई छोड़ के जे लिख रहे हैं, जे के बाद में के छोड़ के एल लिख रहे हैं, एल के बाद में एम छोड़ के एन लिख रहे हैं, एन के बाद में ओ छोड़ के पी लिख रहे हैं, तो पी के बाद हम क्या करेंगे, क्यू छोड़ के आर लिख देंगे, तो ये आर लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर उल्टा चलते हैं, के के बाद में ये क्या कर रहे हैं, एल छोड़ एल एम छोड़ के एन लिख रहे हैं, उसके बाद में ओ पी छोड़ के क्यू लिख रहे हैं, आर एस छोड़ के टी लिख रहे हैं, यू बी छोड़ के डब्ल्यू लिख रहे हैं, यानी कि अपन को यहाँ पर क्या लिखना पड़ेगा, तो अपन को यहाँ पर देख लीजिए आर आर के बाद में यहाँ पर एच लिखिए, जरा एच लिख करके जरा चेक कीजिए। एच में क्या करेंगे, आई और जे छोड़ के यहाँ पर के आएगा, एल एम छोड़ के एन आएगा, ओ पी छोड़ के क्यू आएगा, आर एस छोड़ के टी आएगा, यू बी छोड़ के डब्ल्यू आएगा, यानी कि दो दो का गैप चल रहा है, तो एच और आर अपना बिल्कुल सही आंसर हो जाने वाला है, ठीक है। अब इसको आप घर पे कर लेना, एक दो तीन चार, बिल्कुल यही पैटर्न रहेगा आपके प्रैक्टिस के लिए। हम चार छोड़ दे रहे हैं, हालांकि इसका सॉल्यूशन हम Telegram Success Junction Live में दे देंगे, ठीक है। चलिए अब हम लास्ट वाला देख लेते हैं। लास्ट वाला थोड़ा सा यहाँ पर आपको थोड़ा सा यहाँ पर कठिन दिया गया है लास्ट वाला, इसमें क्या किया है तो चलिए देख लेते हैं कि इसमें क्या किया है। इसमें ये सिस्टम अल्टरनेट वाला चल रहा है। देखिए ए के बाद में टी लिख दे रहे हैं, अगर आप थोड़ा सा प्रेशर पर रहेंगे तो आपके समझ भी नहीं आएगा ए के बाद में टी कहाँ पर आ गया, चलो बी लिख दिया, बी के बाद में आर कहाँ पर आ गया, अरे ये हो क्या रहा है, दिमाग खराब। तो आपको थोड़ा सा धैर्य बनाए रखना है, दिमाग लगाकर सोचना है। अगर ये एक बार में आपको नहीं आता तो इसको स्किप करके आगे सवालों को सॉल्व कर लीजिए। जब आप लौट करके आएंगे तो इसको सॉल्व करेंगे तो बड़ी आसानी से सॉल्व हो जाता है। क्यों? आपके माइंड पर प्रेशर रहता है, ठीक है ना। तो जो सवाल आपको नहीं आ रहा है उसको तुरंत छोड़िए, आगे बढ़िए। जब आप लौट करके आएंगे आपके माइंड से बाकी पूरे पेपर का जब आपके माइंड से टेंशन हट जाएगा तो आप इन सवालों को आसानी से सॉल्व कर लेंगे। अब इसमें अल्टरनेट वाला गेम चल रहा है। देखिए ए के बाद में इसको छोड़ दो, इस पर ध्यान मत दो। ए के बाद में बी, बी के बाद में सी, तो सी के बाद में क्या आएगा, डी आएगा। तो यहाँ पर हम पहला लेटर डी लिख देंगे, ठीक है ना। उसके बाद में देखिए उल्टा चल रहा है ना। अब इसके बाद जेड की बात कर लेते हैं। देखो जेड, जेड के बाद में वाई, वाई के बाद में एक्स, तो एक्स से पहले क्या आएगा, डब्लू, डब्लू एक्स, तो डब्लू आ जाएगा आपका यहाँ पर, ठीक है। एक गैप कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पर आपका डी के बाद में डब्लू आ जाएगा, यानी कि पहला आंसर आपका डी डब्लू यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। अब एक तो अपने कर लिया, अब दूसरा अल्टरनेट शुरू करते हैं। देखिए टी, टी के बाद में आर, आर के बाद में पी, पी के बाद में यहाँ पर क्या आएगा, तो देखिए पी के बाद में इन्होंने क्या क्या किया है, क्यू छोड़ करके आर लिख दिया, ठीक है ना। क्यू छोड़ करके आर लिख दिया है, आर के बाद में एस छोड़ करके टी लिख दिया है, यानी कि ये एक एक का गैप लेकर के चल रहे हैं। तो अपन भी क्या करेंगे, एक एक का गैप ले लेंगे, ठीक है ना। देखिए अपन यहाँ पर लिख देते हैं एन, एन लिख लो, एन के बाद में क्या करेंगे, ओ छोड़ करके पी आ जाएगा, क्यू छोड़ करके आर आ जाएगा, एस छोड़ करके टी आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर आपका एन आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद में एक और अपन इसकी पकड़ लेते हैं। देखिए आई, आई के बाद में अल्टरनेट पे जे छोड़ के के, के के बाद में एल छोड़ के एम, यानी एन छोड़ के ओ, तो यहाँ पर आपका एन ओ आ जाएगा और यहाँ पर आपका डी डब्ल्यू आ जाएगा, ठीक है। ये आपका आंसर हो जाएगा। तो ऐसे कभी-कभी अल्टरनेट में भी दे देते हैं, तो ये भी आपको थोड़ा सा दिमाग लगा करके चलना है, ठीक है। अब चलिए अब अपन आगे बढ़ते हैं, missing Latter की बात कर लेते हैं, क्योंकि missing Latter से आपके एग्जाम में बहुत सारे प्रश्न यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। लगभग लगभग चार से पाँच प्रश्न तक आपके missing Latter से देखने को मिल रहे हैं। तो हम यहाँ पर missing Latter की अब हम बात करने वाले हैं। तो चलिए missing Latter की ओर चलते हैं। missing Latter क्या होता है सर? तो आपको कुछ इस तरह के सवाल दिए रहते हैं, बीच बीच में से एक एक नंबर गायब किया रहता है। अब इसके लिए हम आपको एक ही ट्रिक बताने वाले हैं, उसी एक ट्रिक की मदद से आप इन सवालों को सॉल्व कर लेंगे। देखते ही वही लेवल आपके एग्जाम में पूछा जा रहा है एमपी पुलिस में, ठीक है ना। अब देखिए इतना बड़ा सा देखने को मिल रहा है जिसको देख करके आप घबरा जाएंगे, लेकिन याद रखना जितना बड़ा होगा उतना आपके लिए सॉल्व करने में आसानी होगी। जितने ज़्यादा लेटर आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे ना उतना आपके लिए आसानी होगी, ठीक है ना। जितने कम लेटर्स के बीच में होंगे उतना आपके लिए परेशानी होने वाली है ऐसे सवालों को सॉल्व करने में। कैसे सॉल्व करेंगे तो चलिए देख लेते हैं। देखो आई के बाद में एक, एक गैप एम है, फिर आई के एम है, सब बड़ा सा दिया हुआ है। अब आपको क्या करना है, जो सबसे ज़्यादा लेटर आपको देखने को मिल रहे हैं उसी को पकड़ लेना है। तो सबसे ज़्यादा लेटर एक साथ में कहाँ पर मिल रहा है, आई के एम मिल रहा है एक साथ में, और कहीं पर दो मिल रहे हैं, एक मिल रहे हैं, पर आई के एम का बंच मिल रहा है, यानी कि आई के एम जहाँ जहाँ आई होगा उसके साथ में के होगा और एम होगा, ठीक है। अब देखिए जहाँ जहाँ आपको आई मिल रहा है वहाँ वहाँ के और एम भर दीजिए। तो आई के बगल में के आ जाएगा तो एम तो अपने आप ही आ गया। अब यहाँ पर देखिए आई के बगल में आई के एम, ठीक है, तो ये आपका आई के एम हो गया। अब यहाँ पर के I am हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद में और आगे बढ़ लेते हैं, देखिए, और आप अगर लास्ट में देखेंगे तो एल भी आपको देखने को मिल रहा है, यानी कि ये जोड़ा कुछ ऐसे बन रहा है कि आई के साथ में आपको के लिखना है, फिर एम लिखना है, उसके बाद में आपको एल लिखना है। तो आई के एम एल हो गया। उसके बाद फिर आपको आई के एम दिखाई दे रहा है, लेकिन ये एल दिखाई दे रहा है, यानी कि लास्ट में आपको एल लिखना है, फिर आपने एल लिख दिया। उसके बाद फिर आपको आई के एम यहाँ पर भरना, फिर एल हो जाएगा, फिर आई के एम एल, यानी कि जो आपका जो लेटर का जो आपका ग्रुप बन रहा है वो आई के एम एल का बन रहा है। जहाँ जहाँ आपको आई के एम एल की खाली जगह दिख रही है वहाँ पर आपको आई के एम एल पूरा करना है, ठीक है। इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, K double L I M K, K double L I M K, ये आपका आंसर हो जाएगा। इसको आप इसमें भर करके देखेंगे तो आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। एक तो ये ट्रिक हो गई कि जितने बड़ी संख्या आपको देखने को मिल रही है उसको आप जो है फिल करते जाइए, जहां जहां उसके अगल बगल वाली संख्या खाली हो उसको आप भर दीजिए। दूसरा ये हो जाएगा कि चार चार का ग्रुप बना लो। देखो एक दो तीन चार, चार का ग्रुप बना लिया, एक दो तीन चार, चार का ग्रुप बना लिया, एक दो तीन चार, चार का ग्रुप बना लिया और एक दो तीन चार, चार का ग्रुप ऑलरेडी बना हुआ है। अब देखो जहां जहां पर जो जो कमी है वो भर दो। आई के एम इसके साथ में यहाँ पर लास्ट में एल है, यानी कि यहाँ पर एल आ जाएगा, ठीक है। अब आपको जोड़ा मिल गया, आई के एम एल का जोड़ा मिल गया। अब जहां जहां इसकी कमी हो वहां वहां भर दो। यहाँ पर भर दो, क्या कम है यहाँ पर, आई के कम है, एम और एल भी कम है, तो आई के एम एल ये बन गया, आई के एम एल ये बन गया। यहाँ पर क्या कम है, यहाँ पर आई कम है, के तो है पर एम नहीं है, तो आई के एम एल का ये जोड़ा बन गया। यहाँ पर क्या कमी है, यहाँ पर के की कमी है, तो ये भी आई के एम एल बन जाएगा, तो आई के एम एल, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका, K double L I M K, ये आपका आंसर हो जाएगा। इसमें भर के आपको देख लेना है, ठीक है ना। तो आप ग्रुप भी बना सकते हो और आपको अगर कोई बड़ी लेटर दिखाई दे रहा है तो उसके आधार पर आपको जो है उसको फिल कर लेना है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ और क्वेश्चंस देख लेते हैं। देखिए जैसे यहाँ पर बात करते हैं, ये आपको एक बड़े से क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। थोड़ा रुकिए यार, बड़ी गर्मी है आज। अब देखिए जो आपका ग्रुप वाला हम बता रहे थे, तो ग्रुप वाला तो ठीक रहता है, लेकिन ग्रुप में ऐसा सिस्टम हो जाता है कि अगर आप जैसे मान लीजिए ग्रुप बना रहे हैं, या मतलब आप डंडी खींच करके उसको लेटर का पूरा पेयर बना रहे हैं, तो ऐसे में अगर आपका बारह संख्याएं हैं, सोलह संख्याएं हैं, तो आप बना लेंगे आराम से, चार चार का तीन तीन का पेयर बना लेंगे। लेकिन कहीं पर आपको मान लीजिए सत्रह सत्रह लेटर मिल गए, कहीं पर आपको मान लीजिए चौदह लेटर मिल गया, तो फिर दिक्कत हो जाती है पेयर बनाने में, ठीक है। इसलिए बड़ी संख्या का या बड़े लेटर का ग्रुप आपको देख लेना सबसे बढ़िया रहता है। जैसे कि अब इस क्वेश्चन की बात करते हैं एक नंबर वाले में, एक नंबर में जरा देखिए सबसे बड़ा आपको ग्रुप कहां पर देखने को मिल रहा है, या तो आप सी ए बी ले लीजिए या ए बी सी ले लीजिए, कोई भी एक ले लीजिए, वो आपका आंसर बनवा देगा, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, ए बी सी को ले लेते हैं, ठीक है, इस ए बी सी को ले लेते हैं। अब जहां जहां ए बी सी पूरा नहीं हो रहा है, पहले हम ए बी सी को पूरा करते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ए बी सी, सी गायब था, ए बी सी बन गया। यहाँ पर आपका बी गायब था तो हमने बी बना दिया, A B C A B C हो गया, ठीक है। उसके बाद में ए बी था लेकिन सी गायब था तो हमने सी भर दिया, और ये तो पूरा ए बी सी है ही है। उसके बाद में यहाँ पर क्या गायब है, ए गायब है, तो ये भी आपका हो गया क्या, A B C A B C A B C A B C का पेयर यहाँ पर बन रहा है। अब अपना आंसर कैसे ढूंढेंगे, आंसर देखिए जहाँ जहाँ आपका ब्लैंक वाला आपने भरा है वही वही उठा लीजिए। पहले हमने सी भरा था, फिर हमने बी भरा था, फिर हमने सी भरा था, फिर हमने ए भरा था। तो जिस भी ऑप्शन में C B C A answer होगा वो आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी, नहीं आ रही हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, एक बार ये वीडियो और देख लेना तो आपको सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। यहाँ पर जो है पेयर भी आप बना सकते थे क्योंकि आपका जो है सम संख्या का जो है यहाँ पर दिया गया था। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है बी सी एक गैप बी सी ए, फिर एक गैप सी ए बी, फिर एक गैप ए बी, फिर एक गैप, ऐसे करके जो है गैप यहाँ पर दिया है। फिर से आपको बड़ी संख्या उठाना है, चाहे तो आप बी सी ए उठा लीजिए, चाहे आप सी ए बी उठा लीजिए। तो हम एक काम करते हैं, सी ए बी को उठा लेते हैं, ठीक है। तो जहां पर भी सी ए बी नहीं पूरा हो रहा है वहां पर हम सी ए बी भर देंगे। देखिए तो यहाँ पर बी सी दिया है लेकिन सी के बाद में ए लिख दीजिए यहाँ पर, तो ये सी ए बी हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर सी ए लिखा है लेकिन बी गायब है तो यहाँ पर हमने बी लिख दिया, तो ये भी आपका सी ए बी सी ए बी हो गया। यहाँ पर सी ए बी तो था ही, यहाँ पर आप सी लिख दीजिए तो ये भी सी ए बी बन गया। यहाँ पर क्या गायब है, यहाँ पर केवल ए है, सी भी गायब है और बी भी गायब है, तो सी और बी भर दो तो सी ए बी हो गया और लास्ट में सी ए लिखा है, यानी कि सी ए बी का पेयर हमको पूरा करना है। जहां जहां जिसकी कमी होगी वो वो हम वहां पर भर देंगे। आंसर कैसे लिखेंगे सर, आंसर कैसे ढूंढेंगे, तो जो जो आपने भरा उसको लिख लीजिए। ए भरा है आपने, उसके बाद में आपने बी भरा है, फिर सी भरा है, फिर सी भरा है, फिर आपने बी भरा है। तो जहां पर भी ये पेयर आपको देखने को मिल जाए A B C C B, यह वही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसमें भी आप पेयर भी बना सकते थे और यहाँ पर ऐसे जो है बड़ी बड़ी जो लेटर आपको ग्रुप में दिख रहा है उसको पूरा करके भी आप आंसर बना सकते थे, ठीक है। चलिए ये सर बहुत बड़ा दिख रहा है, देखते ही घबरा जाएंगे, ये तो बहुत ही बड़ा है सर, इसको तो हम कर ही नहीं पाएंगे। भाई ये सबसे आसान है। कैसे, जितनी भी सबसे बड़ी संख्या आपको जहाँ पर दिख रही है, जहाँ पर सबसे बड़ा ग्रुप दिख रहा है उसको देख लो। तो सर हमको तो B A D N A का ग्रुप सबसे बड़ा दिख रहा है, तो बस इसी को पकड़ लो।
अब जहाँ जहाँ जिसकी जिसकी कमी है उसको भर दो, सबको हमें B A D N A में बदलना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं ए है ये, बी के बाद में क्या आता है सर, बी के बाद में ए आ रहा है तो यहाँ पर ए भर दो। डी के बाद में यहाँ पर सर एन आ रहा है तो हमने एन भर दिया, तो इसको भी कर दिया हमने B A D N A, ठीक है। उसके बाद फिर देखिए यहाँ पर क्या गायब है, बी ए तो है सर, लेकिन यहाँ पर डी गायब है तो डी भर दिया हमने, तो ये भी बन गया B A D N A, ठीक है। उसके बाद में क्या गायब है यहाँ पर, तो देखिए फिर से यहाँ पर B A D N A आपको बनाना है। अब यहाँ पर B A D N A, अब यहाँ पर ए गायब है तो ए हमने लिख दिया, ये भी बन गया B A D N A. फिर से क्या गायब है, फिर से आपके बी के बगल में क्या गायब है, ए गायब है तो ए हमने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। तो सबको हमने B A D N A में चेंज कर दिया। आंसर कैसे करेंगे, तो A N D A D, ये जहां पर दिया गया होगा यही आपका आंसर हो जाएगा। यानी कि एक बड़ा सा बड़ा बंच आपको देख लेना है और उसी को ध्यान में रखते हुए बाकी जहां जहां पर जो जो चीज़ की कमी है वो वो चीज़ वहां पर आपको भर देनी है और आपका आंसर बन जाएगा। देखते ही आप आंसर बना सकते हैं। जितना बड़ा क्वेश्चन आए ना तो समझ लीजिए मजे आ गए। देखो यहाँ पर ए के बाद में बी है ना, तो जहाँ जहाँ बी दिया है उसके बगल में हमको ए भरना ही भरना है। अब यहाँ पर बी दिया था, ठीक है, तो बी के बगल में आपको यहाँ पर ए भरना पड़ेगा, ठीक है ना, तो यहाँ पर ए कर देना, ठीक है। तो B A D N A का बंच आप ले लेंगे तो पूरा आपका यहाँ पर आंसर बन जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो भी चीज़ समझ में नहीं आए कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर देना, ठीक है। हम आपको Telegram जो हमारा चैनल है उस पर आपको हम बता देंगे, ठीक है ना। कभी लाइव आएंगे तब बता देंगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आप आ, कौन सा क्वेश्चन करना चाहेंगे, चलिए चौथे नंबर का कर लेते हैं, एमसी वाला। देखिए एमसी के बाद में आप सबसे बड़ा जो लेटर देखिए वो क्या है, तो सर दो ही संख्याओं का लेटर यहाँ पर मिल रहा है, दो ही आपका लेटर का एमसी मिल रहा है सर हमको एमसी। तो जहाँ जहाँ एमसी की कमी है उसको आप जो है एमसी बना लीजिए। जैसे कि एमसी यहाँ पर लिखा है, लेकिन यहाँ यहाँ पर देखिए यहाँ पर ए लिखा है लेकिन सी की कमी है तो हमने सी बना लिया। अब जैसे हमने यहाँ पर सी भरा तो हमको बड़ा लेटर मिल गया, एक बड़ा बंच मिल गया एम सी ए, ठीक है। अब हमको एम सी ए पूरी लाइन में पूरा करना है, जहाँ जहाँ जिसकी कमी होगी वो चीज़ वहाँ पर भर देना। जैसे कि यहाँ पर भर दीजिए, ये आपका एम सी ए हो गया, एम सी ए हो गया। यहाँ पर सी ए लिखा था लेकिन एम कम था तो हमने एम भर दिया, ये भी आपका एम सी ए हो गया। यहाँ पर सी ए लिखा, एम कम है तो हमने एम भर दिया, ये भी आपका एम सी ए पूरा हो गया। यहाँ पर हम जो है एम भी गायब है, ए भी गायब है तो हमने यहाँ पर एम लिखा, यहाँ पर ए लिख दिया तो ये भी आपका एम सी ए बन गया। यानी कि जितने भी लेटर आपको देखने को मिल रहे हैं वहाँ पर M C A, M C A भरना था आपको। अब आंसर की बात करते हो, देखिए पहले आपका आंसर में ए आएगा, फिर सी आएगा, फिर आपने तीसरे पर क्या भरा, एम भरा है, फिर चौथे पर क्या भरा, एम भरा है, पांचवें पर भी आपने एम भरा है और छठवें पर आपने ए भरा है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा A C M M M A, ठीक है। ये जहां पर दिया गया होगा वही आपका आंसर हो जाने वाला है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, एक और सवाल आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, देख लीजिए। उसके बाद में आपके लिए होमवर्क के लिए हमने सवाल रखे। अब देखिए, देखिए समय तो थोड़ा ज़्यादा लगेगा क्योंकि दो टॉपिक कवर कर रहे हैं ना हम, सीरीज भी कवर कर रहे हैं, ठीक है, सीरीज भी कवर कर रहे हैं और आपका missing Latter भी कवर कर रहे हैं, तो थोड़ा ज़्यादा समय तो लगेगा भाई। छः से सात नंबर भी तो आपके क्लियर हो रहे हैं आधे घंटे के अंदर, ठीक है ना। चलिए अब इसकी बात कर लेते हैं। देखिए सबसे बड़ा जो है आप बंच ढूंढिए कहाँ पर है, सर सबसे बड़ा बंच ए जेड बी का है। तो पहले हम ए जी ए जेड बी को कवर करेंगे, लेकिन यहाँ पर देखिए जेड बी के बाद में वाई भी आ रहा है, यानी कि लास्ट में आपको वाई बन वाई भी मिलेगा, यानी कि ए जेड बी वाई, इन चारों का जो है पूरा पेयर बनने वाला है। तो चलिए भर लेते हैं। ए जेड बी तो है पर वाई नहीं है, तो वाई हमने भर दिया। यहाँ पर देखिए ए जेड वाई तो है पर बी नहीं है, तो बी हमने भर दिया, तो ये भी हो गया A Z B Y, A Z B Y. यहाँ पर बात करते हैं तो बी वाई तो है पर जेड नहीं, तो जेड भर दिया, ए जेड बी वाई हो गया। यहाँ पर जेड बी वाई तो है पर ए नहीं है, तो हमने ए भर दिया, पूरा बन गया A Z B Y, A Z B Y, तो चार आपका पूरा पेयर बन गया। तो अब अपना आंसर कैसे लगाएंगे, तो पहले हमने क्या भरा है, वाई भरा है, फिर हमने क्या लिखा है, बी भरा है, फिर हमने जेड लिखा है, फिर हमने ए लिखा है, तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, वाई बी जेड ए। ये जिस भी ऑप्शन में दिया रहेगा वही आपका आंसर हो जाएगा। यही लेवल आपके एमपी पुलिस में अभी पूछा जा रहा है, इससे बढ़कर के लेवल वो पूछ भी नहीं पाएंगे, ठीक है ना। चलिए अब एक हमने आपके लिए ये बेहतरीन सा क्वेश्चन लिख दिया है, इसको आपको घर पे सॉल्व करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। बाकी missing Latter वाले सारे हमने आपको सॉल्व करा दिए, ठीक है। अल्टरनेट वाली सीरीज भी सॉल्व करा दी। बस आपको जो है दस तक आपको जो है अगर कर सको तो दस तक क्यूब याद कर लो और दस या बारह तक आपको जो है स्क्वायर याद कर लेना है, तो आप सीरीज आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। इतने पे ही आपका एमपी पुलिस में काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए बाकी जो स्ट्रेटजी हम बनाने वाले हैं, जिनका एग्जाम सितंबर में है, सर वो क्या करें, बड़ा घबरा रहे हैं कि आगे तो पेपर बहुत कठिन होता जाएगा, अब प्रायिकता भी जोड़ दी गई है। डेली एग्जाम एनालिसिस जरूर देखा कीजिए, डेली हम एग्जाम एनालिसिस हर शिफ्ट का कराते हैं, उससे आपको एक आइडिया लगता रहता है कि कैसा क्या पेपर पैटर्न बदल रहा है, क्या चेंज हो रहा है। कल प्रायिकता जोड़ दी है और घड़ी के क्वेश्चन भी आने लगे हैं, अभी तक घड़ी और प्रायिकता के क्वेश्चन नहीं आ रहे थे, ठीक है। तो डेली आप एग्जाम एनालिसिस देखिए, इसका पीडीएफ आपको जो है Success Junction जो हमारा ऑफिशियल Telegram चैनल है वहाँ पर मिल जाएगा, और जो क्वेश्चन सॉल्व करके हम डालेंगे, जो आपको होमवर्क दिए हैं वो आपको कल सुबह मिलेंगे, वो आपको हमारे Telegram channel success junction live जो free study material वाला Telegram चैनल है उस पर आपको मिलेंगे। दोनों चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, आपको ज्वाइन जरूर कर लेना, ठीक है। अब वीडियो भाई बहुत लंबी हो रही है, सबके पास में शेयर कर देना, सबको बता देना कि जो भी नया टॉपिक आता है या जो भी ज़्यादा अंकों वाला टॉपिक आता है उनको आपके अपने चैनल Success Junction पर कवर कराते हैं, साथ ही साथ में आपका हम एग्जाम एनालिसिस भी करवाते हैं। आज फर्स्ट शिफ्ट में कोई एग्जाम नहीं है, सेकंड शिफ्ट में आपका एग्जाम है साढ़े बारह से ढाई में, तो ढाई बजे एग्जाम खत्म होगा, तीन बजे तक हमारे पास में क्वेश्चन आएंगे और साढ़े तीन चार तक आपके पास में हम उन क्वेश्चन को सॉल्व करके पूरे आंसर के साथ में पहुंचा देंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं सेकेंड शिफ्ट के एग्जाम एनालिसिस में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।